तथाकत ने दिया मानपता का संदेश, भिकों ने दिया उसका उपदेश और उससे मिला दुख्ध मुप्ति का मार्ग यूजिन बुद्धा की खास पेशकर्श भदंत धम सार्थी के शब्दों से सुनिये धम देश विश्व के सरोशेष्ट, मामानो, करुणा के सागर, तथा गद बुद्ध, भारतिय सविधान के निर्माता, ज्यान के प्रतिक, सविधान के निर्माता, बावासा बामबेट कर, सभी महामानों को मैं अभिवादन करता हूँ, मेरे गुरू आर्या नागाजुन, सुरेश ससाय, उनको नमन करता हूँ, सभी स्रावक संग इनका अभिनंदन करते हूए, मैं अपने विचार को आपके सामने रखता हूँ, अभी जो विशे आपके सामने चल रहा है, वो विशे बहुती अच्छा विशे चल रहा है, और बहुती अच्छी अच्छी बातें आपके सामने रखी जा रही है, तो अभी जो विशे चल रहा है, सामाजिक समश्या है, सामाजिक दुख्या है, उसके कारण क्या है, और उसका निवारन कैसे कर सकते हैं, यानि समाज में जो दुख है उस दुख को दूर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा और उसको कैसे दूर किया जाता है इस बारे में ये बाते बताए जा रही है ये बहुत महत्वपूर्ण विशय है तो अवश्य आप इसी सभी प्रबोधन आप अवश्य सुनिये आपक सैं के लिए ये बहुती अच्छे है इसलिए अभी जो आपके सामने रख रहे हैं कि मानसिक गुलामगिरी Mental slavery ये जो मानसिक गुलामगिरी है ये समाज के लिए बहुत ही हानिका रखे इससे समाज की पूरे जो शोशन व्योस्ता बन जाती है और समाज का शोशन होता है समाज में दुख और समश्या निर्मान होती है मानसिक गुलामगिरी Mental slavery यानि मन स्वतंत्र नहीं आपका हरे का मन जो है चित्ता स्वतंत्र होना चाहिए लेकिन जब स्वतंत्र नहीं होता और मानसिक गुलाम बन जाता है तब अपने लिए बहुत हानिकारक बात होती है बाबा साब ने कहा कि जो Mental slavery होती है जो मानसिक गुलामगीरी होती है, इससे आदमी स्वयम चिंतन ने कर सकता, चिंतन करेगा भी, लेकिन वो चिंतन को कुरुती में उतार ने सकता, क्योंकि उसके विचारों को एक दिशा में एक जगे उसको बंदिस किया जाता है, एक घेरे में उसको बंदिस किया जाता है, उस घेरे के बाहर उसके विचार निकलते नहीं है, इसलिए आदमी बंदिस अवस्ता में जैसा कैदी होता है, उसी अवस्ता में आदमी उसी में रह है उसके बाहर निकलता है नहीं किसी को कहा कि इसके आंग में देवी आती है बस इसका सुनो उसकी पुझा करो तो देवी जो आशिरवात देंगी वह आपका कल्यान करेगा तो उसी मेरा वो बस देवी की पुझा करना है उसके आंग में देवी आती है वह आशिरवात देंगी वो जो भी बताएंगे उससे मेरा फायदा होगा तो उसे में लगाए दुसरा सोचते हैं कि इससे और दुसरा कोई उपाए हो सकता है तुमारे समश्य का निवारन हो सकता है वो दुसरा सोचे गाए नहीं क्योंकि वो उस देवी का उसके आंग में आती है माता उसका वो पूर भाखी किसी का सुनने ने, हमारे महामानों ने क्या बताहे उसका भी सुनने, बाबासाब अम्बेट करने क्या लिखा है बुद्द twentema में उसका कुछ लेन देन ने .cken Talin कि प ने उ हनु ने पताला ना बस हो गया। उसके पूरी तरह से गुलाम, उसने बोला कि आपको जाना है, यहां जाना है, यात्रा करना है, धागा बानना है, यह करना है, उससे में रह गया हूँ, गुलाम बनके रह गया, उससे समाज का दुखा और बढ़ता है, समाज के समश्या और बढ़ती है, क्योंकि यह लोग जो सुपरम्यान की पॉलिशी है, सुपरम्यान जो लोग होते हैं, वो समाज का दुख और बढ़ाने के लिए पैदा हो गए, समाज का दूर करने के लिए नहीं पैदा हो गए, समाज का दूर करने के लिए तो समाज सुदारत है, जिन्होंने समाज के दुख दूर किये, हमारे मह आहां आना हुआ है लेकिन जो कि आपको शिवाजी शत्रापति शिवाजी महाराज ने अपको ये ने का वो शुर्वेर थे अपने बल्बुते पे आगे बजाते थे उन्होंने जो पी क्या अपने बल्बुते पे किया, उन्होंने कभी नहीं किया कि अपने कुछ सुपरमैन, सुपरमैन की पॉलिशी ये गलत है और सुपरमैन की पॉलिशी आदमी को गुलाम बनाती है और बुदद हम में ये कहा गया कि सभी जो मारग है बुदद के जो भी मारग है जो मानसिक गुलाम गिरी दूर करने के बाद में शुरू होते हैं अगर आप मानसिक गुलाम हो किसी के, तो आप कितना भी तत्वत न्यान पढ़ लो, लेकिन आपकी मानसिक गुलामगिरी अगर है, तो आप ऐसे रहेंगे. लेकिन आप अगर मानसिक गुलामगिरी से मुक्त हो, तो आपकी मानसिक गुलामगिरी, आपको जो भी तत्वत न्यान है, वो समझ में आएगा, और आप उसी प्रकार काम करेंगे, तो उससे समाज में भला होगा. जिससे अभी देखो, समाज में जाती वे उसता, अभी काफी कम हो गई, क्यों कम हो गई? कि समाज के लोगों ने, जब समाज, पुरा बोजन समाज मानसिक गुलामगिरी से मुक्त हो रहा है, इसलिए आज समाज मानसिक गुलामगिरी से मुक्त हो रहा है, इसलिए आज समाज में आज मानवता निर्मान हो रहे, नैतिकता निर्मान हो रहे, समाज में बंदुभाव निर्मान हो रहा है, अगर हम मानसिक गुलामगिरी में फसे रहेंगे, तो ये स्वतंतर ता कभी मिल जलने सकती है, आदमी स्वतंत्र नहीं रहेगा, तो बावा साब ने कहा कि मानसिक गुलाम करने वाली जो है, पाज बाते हैं, पाज बातों से मानसिक गुलाम गिरी बनती है, यानि आदमी मानसिक गुलाम होता है, पाज बातों से आदमी मानसिक गुलाम होता है, तो पाज बा च्वात है अज्यानता है करें तथा जब गद्द्धनें कहा कि अज्यानता यह सबीत क्या मूर्य धुक्त सब्सक्रूब अज्ञान ताके वजह से कई पीडियों से लोग मांसी गुलाम बने बैठे कई पीडिया चले गए लेकिन उनके दिमाग नहीं बदले उनके विचारों में परिवर्तन नहीं आया है वैसे ही जातिवादी व्यवस्ता उसे ही विचार अभी भी कुछ लोगों के है कुछ लोगों के असमानता वादी विचार अभी भी लोगों के वैसे है कुछ लोग अभी भी अमानवीय कार्य करते हैं चमतकारी कार्यों पर ध्यान देते हैं तो अभी भी वैसे है क्योंकि उन ग्यान में रखा गया। उनको उन तक सही घ्यान किसी ने पहुचा नहीं। सही ग्यान पहुचाने का काम, हर समाज में, हर समाज में जो ग्याने लोग होते हैं, हर समाज में ग्याने लोग होते हैं, उनका सबसे बड़ा काम होता है कि वो समाज में जाकर, जो भी समाज मानसिक गुलामगिरे में फसा है वो उनको मानसिक गुलामगिरे से मुक्त करे जो समाज एक सुपर पावर में फसा हुआ है सुपर पावर, सुपर पावर दिव्य शक्ति, दिव्य शक्ति में फसा हुआ है उसके बाहर हम निकालेंगे उसके बाहर हमको निकालने की आवशकता है ऐसे समाथ का शोशन कर लेंगे ऐसे से शोशन कर लेंगे एक ऐसे यह थे कि वो कहते थे कि एक बिमार था बिमार आदमी जवान लड़का था जवान लड़का था उसके माँ वियार में आती थी उसका उस भिक्षु के ओपर पुरा विश्वास था वो कहने लगी कि उसका लड़का काफी बीमार तो बुले ऐसा करो बुले यह सब बंदना होने के बाद सब बंदना कतम होने के बाद आप उस बच्चों को ले करा हूँ मेरे पास ऐसे मंत्र है ऐसी गाता है जैसे हमारे कई विख्षु होते पांच परितरान करो सब आपकी समझ्या दूर होंगी ओए ऐसी गाता है हमारे पास गाता से पुरी बिमारी दुरस्त हो जाती है कई डाक्टर के पास ले जाने क्या आवशकता नहीं अब उसने वो हो ए मांसिक गुलाम उसकी उसने वो लेकिन मैंने बंति जीने बोला तो सही है इतनी मांसिक गुलाम बरे इतना उसमें अध्यान पएदा होगे गए रात को बारा बजे उनका चालो हो गया गाता यह वो फिर उसके तब्बत और सिर्यस होने लगी और सिर्यस होने लगी फिर वो भिक्षु भब रहाया और उसकी मावी जवान लड़का पड़ा लिका इंजिनेर हो लड़का लेकिन उसकी माँ देखो कितनी अंद अध्यान अंदर सदा वाली है फिर उसने फिर आई दोड़ते दोड़ते औरो बाजो के घर वालों को बोले कि भया भया बोले मेरा लड़का कैसी तो भी कर रहा उसको कुछ तो तो फिर वो आये आदमी और उसको बोले कि चलो दोड़ा खाने में लेके जाते हैं उसने बताई नहीं कि ऐसे इसे हमने कारेकम किया वियार में चलो बोले दोड़ा खाने में लेके जाते हैं बारा बज़े फिर डाक्टर को उठा कि उसको एड़मीट किया और डाक्टर ने कहा कि अगर आदा एक गंट अगर नहीं लातीय आदा गंटा आपको थोड़ा वादा देर हो जाता था तो ये बच्चा आपका बच्ता नहीं था तो उसको दवा पाने दे करके उसको दुरस्त किया दुरस्त होने के बाद में उसके मा के दिल से वोई अंदसता गईश नहीं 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 वो उसे हो गया मेरा दवा खाने से कुछ नहीं हुआ इस तरह से अध्यान जो होता है वो आदमी को मोद घाट उतारता है अब देखे समाज में ऐसे आपको भी आपने समाज में ऐसे कई उदारन देखे होंगे अज्यानता के वज़े से हमारा जितना नुक्सान हुआ इतना नुक्सान किसी किसी कारणवस नहीं हुआ मैं कहता हूँ कि जाती व्योस्ता के वज़े से जितना नुक्सान नहीं हुआ उतना नुक्सान हमारे अग्यानता के वज़े से हो गए अंदर विश्वात से हो गया है इसलिए हम सत्य को जाने है क्या है सिस्टिम कैसा हो सकता है मंत्र से आदमी कैसा दुरस्त हो सकता है क्या है उसके अंदर क्या जाती है उसके अंदर कोई दवा जाती है उसके अंदर क्या मेडिशन क्या होता है उसके अंदर जो जन्तु है विमारी के, वो कैसे मरते है, मंत्रों से मरते है, कैसे मरेंगे, तो ये बात हमारे समझ में आना चाहिए, दुसरी बात है जो है, अज्यानता के बाद, दुसरा, अंदर विश्वास, भाए, दुसरी बात है, भाए, डर, ये जो डर बैठा हुआ है, आदमी के दिल में, वो डर बहुती खतरना होता है, बहुती खतरना होता है, आदमी डर के मारे आदा मर जाता है, डर के मारे, अभी मेरा ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, जैसे कभी हम लड़ाए में युद्द के मैदान में जाते हैं, और पहले उसको बता दी हमने, कि जिसके साथ तो युद्द कर रहा है, वो बहुती बलवान है, ताकत वान है, उसके पास हजारों की सेना है, हजारों की सेना है, तो क्या उसके सामने टिक पाएगा, तो तो पहले मैदान छोड़ के भागेगा, शत्रपति श्वाजी महाराज ने कितने बड़े-बड़े से, कितनी उन से कई पट जिन की सेना ज्यादा थी, कोई शस्त्र जिन के पास बड़े-बड़े शस्त्र थे, लेकिन सभी को श्वाजी महाराज ने मात की, उनके पास एक विजन थी, उसके पास एक टालेंट था, उनके पास शौरिय था, उनके पास नीडर थे, नीडर, डरने वाले नहीं, हमारे अंदर जो डर पैदा हो गया है, डर हमें आगे नहीं बढ़ा सकता, जैसे पहलवान कुस्ती में जाता है, तो पहलवान को अगर पता दिया जो दूसरा, अरे वो पहलवान तेरे से डबाला है, तेरे से बहुत ताकतवान है, उसने कई पहलवान को हरा दिया, तो यह पहलवान की जो आधी ताकत है, वो लड़ने के पहले आधी ताकत कतम हो जाए तो डर के वज़े से उसकी आदी एनर्जी जब आदमी के दिल में डर होता है आप देखे आपको अनुभव आया होगा और हमें भी इस बात का अनुभव है जो डरता है उसकी आदी एनर्जी खतम हो जाती है तो आगे बढ़ी ने सकता और जो डरता नहीं वो आगे बढ़ जाता है अभी देखो समाज में इस तरह से डर पैदा कर रहे है लोग अरे पूरा खाज़की करन हो रहा है पूरा प्राविटी चेशन हो रहा है तो अपने बच्चे को नवकरी नहीं मिलेंगी अपने बच्चे खाली रहेंगे फिर अपन क्या करेंगे पढ़ाई करके नवकरी नहीं है गौर्मेंट जाब ही नहीं है सब जाब खतम हो गए बच्चों को इस तरह से डराया जाता है तो बच्चे का ध्यान लगेगा पढ़ाई के तरफ बच्चे का ध्यान पढ़ाई के तरफ नहीं लगे अरे गौवर्मेंट की नहीं मिलेंगे तो प्राइवेट तो मिलेंगी लेकिन उसको पहलेट आ रहा है कि आपको नवकरी नहीं मिलेंगे तो इस तरह से कभी भी हमारे लिए हानी कारक होता है हम बच्चे को हिम्मत दे तो अच्छी पढ़ायकर तो इंजिनेर बनेगा तो प्राइवेट में भी तुझे काम मिलेगा तो एक इंजिनेर काम मिलेगा तुझे लेबर का काम नहीं मिलेगा तो अच्छी पढ़ाई कर डाक्टर बनेगा तो तुझे काम मिलेगा खाजगी में तो तुझे अच्छाय काम मिलेगा मजदूर नहीं बनेगा तू तो खुद की भी बलबत्वें पर काम कर सकता प्रश मुझे जया सकता है लेकिन हर्ऐ के इसमें ग्यान के आउशकता होती, क्यां नवकी करने के लिए नवक्री करना देख विया करना हैや ? नहीं, ज्ञान सब्सक्राइत हैब क्यान अर्श डर्म घरगूती दुर मने काम करना है और जिसको ग्यान नहीं अध्यानि आदमी जो काम करेगा अलग काम करे गा। ग्यानी आद्मी कोई भी टेक्निक बहुत जल्दी सीख लेता है और अध्यानि आदमी कुछ नहीं सीखता। तेसले हमारे बच्चों में डर पैदा नहीं करना चाहिए। जो है पढ़ाई करो पढ़ाई करो जब तक अच्छा काम नहीं मिलता पढ़ाई करो जब घर का परिवार है घर के परिवार में आवशकता है अब घर का परिवार आपको पढ़ाई में मदद नहीं कर सकता है बुडे माबाप है उनको अभी पालन पोशन करने की जवाबदारी आपके उपपर आगे तब आपको जो अपने ग्यान के बदवलत जो भी आपने आज तक ग्यान किया उस भरोसे ऐसा काम करो कि वो काम से परिवार को हम चला सके और अच्छा काम करो गलत काम मत करो जिससे समाज बदनाम हो परिवार बदनाम हो ऐसा गलत काम हमें नहीं करना है क्योंकि परिवार चलाने के लिए सिर्फ पैसा कमाना ही कोई बड़ी बात नहीं सिर्फ पैसा कमाना ही ये नहीं है तो परिवार के लिए अच्छे आचरन की भी आवशकता होती है परिवार को अच्छे बाते देने की भी आवशकता होती है आज बच्चे गरीब बच्चे भी देखते हैं कि क्या खर्चा कर लेते हैं कितना खर्चा करते हैं माबाप को परिशान कर लेते खर्चा करने, ऐसी बातों से हम आगे नहीं जा सकते हैं, तो हमें घर की परिश्थिते देख करके भी हमको काम करने की आवशकता है, और हम इस तरह से काम करें, तो जो कहने का मतलब जो विशय है, वो डर का विशय है, भय, भय से आदमी को बहुत प्रिशता है. दिए पिंपल के रुष्य की नीचे मधळ बैटो पीपल के रुष्य से नीचे रहोगे तो आतमे सिटाव जाएगा उसमे निकलता है भूद भाहेराव कि निकलता है वो मार डलता है तो उन्होंने हिम्मत लगाई भाए डर को निकाल दिया तब उनको ग्यान प्राप्त हुआ उन्होंने सही चिंतर जिसके दिमाग में डर रहता है भाए रहता है वो सही चिंतर ने कर सकता क्योंकि जो डर रहता है वो उसके चिंतर को विचलीत कर लेता है अगर कोई बच्चा डरने वाला हो उसको पूरा घर बंद कर दो और उसको बोलना कि आप आप कहले है एकांतवास है आप इसमें अच्छी पढ़ाई करेंगे तो एकांतवास है लेकिन अगर उसके चित्त में भाय है डर है तो कितना भी एकांतवास मिले उसका मन विचलीत होगा कोई आवाज आएगा तो यह तो नहीं आ रहा कोई यह तो डरते रहेगा वो लेकिन जिसके चित्त से भाय निकल गया तो एकांतवास में जदा जदा अपने मन को कॉंसरेशन कर सकता है चित्त को एकागर कर सकता है तो भाय हमारे महामनवर ने निकाल दिया भाय निकाल दिया इसलिए समाज की प्रगति हो गई अगर हम डरते रहते तो समाज उन्नती नहीं कर सकता था इसका देवी का डर तो इसका डर तो भूत का डर तो इसका यह सब डराते रहते चीक आगे तो भी डरो कितना गलत सिस्टिम था कोई आड़ा बिल्ली आड़े गए तो भी डरो ऐसी इस तरह से डरा डरा करके हमको इतना समाज में इतना एक समश्या निर्मान होगी डर के वज़े से इसले समाज को अगर हम अच्छा बना सकते और मानसिक गुलाम गिरी अगर खतम करना चाहते हो क्योंकि मानसिक गुलाम गिरी है समाज के दुखह का कारण है सामाजिक दुखह का कारण मानसिक गुलाम गिरी है तो हम समाज को नेदर बनाओ और जो अंदसर्दा है उसमें से समाज को निकालने का प्रयास करो और भाई की बात है भाई की बात बिल्कुल डर्द निकाल दो तथागत बुद्द्ध ने कहा कि तुम जो गलत काम करते हो, बुरे काम करते हो, एकादी बच्चा अकेले में सिग्रेट पीता है, उसमें कांजाबी डाल देता है, उसको डरो, गलत काम है, उसको डरो, चाहे कोई देखे या न दे, लेकिन ये काम मैं गलत कर रहा हूँ, वो गलत काम काम है डर करना होना काम का दुश्परिनाम जिसको कहते हैं कि जो गलत काम है उसके दुश्परिनाम बहुत है बहुत दुश्परिनाम है आप बोलते कहेंगे कि मैं गलत काम करूंगा तो किसी को भनक नहीं लगेंगी तो गलत काम करने के लिए डरो ततागत बुद्ध ने कहा कि भय है वो डरना है तो गलत कामुक को डरना है और गलत कामुक से त्याग करना है लेकिन भय जो है अच्छे कामुक के लिए काय का डर है अच्छा काम करने के लिए कोई भी समय अच्छा है कोई भी जगा अच्छी है और कोई भी जो स्थल है वो अ गलत कामों के लिए हमको डरना पड़ता है तो जो डर निकालो मांसिक गुलामगीरी से मुक्त हो जा और समझ को समाज की जो दुख है वो दूर करो नमो बुद्धाय जय भीम जय भारत कर दो जो जय भारत